दोस्तों, एक संतुष्टिपूर्ण और सम्मानजनक जीवन जीने के लिए जीवन में एक अच्छे और सम्मानित रोजगार का होना बहुत ही ज़रूरी होता है। एक ऐसा रोजगार जो समाज में सम्मानजनक भी हो और आपके लिए सुरक्षित भी हो। आने वाले समय में कई सारी वैकेंसीज आने वाली हैं और कुछ भर्तियों की परीक्षाओं के बारे में विज्ञापन जारी भी किया गया है। लेखपाल भर्ती की परीक्षा जो कि होने जा रही है 19 जून को, तो इस परीक्षा को कैसे क्रैक करेंगे, क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे, आपको स्टडी मटेरियल कहाँ से मिलेगा, तो सारी जानकारी ये एक वीडियो में आपको दी गई है। इसको कल शाम को ही अपलोड किया गया था, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट बॉक्स में दिया जा रहा है, तो उसको जाकर आप एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। और देखिए फ्रेंड्स, करंट अफेयर के लिए आप निश्चित रूप से अपने पूरी दिनचर्या में थोड़ा सा समय ज़रूर निकालिए। 23 अप्रैल का जो करंट अफेयर है ये अपलोड किया जा चुका है। रोज़ सुबह पाँच बजे आपको करंट अफेयर का वीडियो इसी चैनल पर दिया जाता है। तो ये जो वीडियो होता है ये आपको आगे बढ़ने में बहुत मदद करेगा और आपकी परीक्षाओं में निश्चित रूप से आपको सफलता दिलाएगा। तो ये दोनों वीडियोज़ प्रतिदिन ही अपलोड किए जाते हैं, तो आप इन सबको चेक जरूर किया करें। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स और चलते हैं पहली खबर पे। तो सचिवालय और राजस्व के खाली पद अगर भरे जाएं तो तेरह हज़ार से ज़्यादा को नौकरी मिल सकती है। अगर देखा जाए तो सचिवालय और राजस्व विभाग ये दो ऐसे विभाग हैं जो कि सरकारी सिस्टम को चलाने में बहुत ही महत्वपूर्ण अपना स्थान रखते हैं, योगदान देते हैं। लेकिन दोनों ही विभागों में इस समय वर्तमान समय में काफ़ी बड़ी संख्या में पदों की संख्या खाली है। तो देखो, खबर आ रही है कि सरकारी विभागों में रिक्त पदों का अंबार है। सचिवालय प्रशासन और राजस्व विभाग में रिक्त पद यदि भर दिए जाएं तो तेरह हजार से ज़्यादा युवाओं को सरकारी नौकरी मिल सकती है। मुख्यमंत्री के स्तर से रिक्त पदों को भरने का निर्देश होने के बाद इन पदों पर भी भर्ती की उम्मीद जग रही है। तो सचिवालय से शासन की योजनाओं को बनाने और उनके क्रियान्वयन की निगरानी का काम होता है। मुख्यमंत्री और मंत्री से लेकर शासन के सभी आला हकीम यहीं बैठते हैं। अगर सरकार का सबसे अहम कामकाजी तंत्र इसे माना जाए तो ये तंत्र फिलहाल तो ज़बरदस्त तंगी से जूझ रहा है, कार्मिकों की कमी से। और अगर आपको बताएं तो सचिवालय में कुल 8,535 पद स्वीकृत होते हैं और इसमें एक तिहाई से ज़्यादा पद, लगभग 3,528 पद अभी रिक्त हैं। सर्वाधिक पद जो खाली हैं वो समूह घ के हैं और समूह ख के हैं। तो सचिवालय संघ और अन्य सेवा संगठन अत्यधिक संख्या में पद रिक्त होने से कार्यरत कार्मिकों पर काम का अत्यधिक बोझ है। यानी कि अगर देखा जाए तो एक ऑफिसर के ऊपर कई कई विभागों का दबाव इस समय चल रहा है। और वहीं पर अगर राजस्व राजस्व विभाग के बारे में बात करें तो लेखपालों की भी काफ़ी कमी है। एक एक लेखपाल पर, तहसीलदार पर कई कई क्षेत्र का प्रभार है। न सिर्फ सीधी भर्ती वाले पद बड़ी संख्या में रिक्त हैं, बल्कि पदोन्नति वाले जो पद हैं वो भी काफ़ी खाली हैं।
तो सबसे चौंकाने वाली बात स्थिति जो आ रही सामने वो नायब तहसीलदार की है और भी प्रोती कोटे की। इस कोटे के लिए 617 पद सुरक्षित हैं और लेकिन वर्तमान में सिर्फ 15 अफसर ही इसमें तैनात हैं, बाकी 602 पद अभी इसमें रिक्त हैं। और राजस्व निरीक्षक के करीब 1500 पद खाली हैं। राजस्व लेखपाल के रिक्त पदों की संख्या बढ़कर 10,000 पार करने वाली है। तो जो राजस्व लेखपाल के रिक्त पदों की संख्या है ये जो कि 10,000 पार करने वाली है। तो यही वजह है कि वर्तमान में जो राजस्व लेखपाल के लिए भर्ती परीक्षा होने जा रही है, जिसके बारे में ऊपर मैंने आपको बताया था, उसमें पदों की संख्या जो कि अभी लगभग 8000 प्लस है वो 10,000 तक जा सकती है। तो निश्चित रूप से अगर 10,000 पद होते हैं तो कट ऑफ यानी कि जो परसेंटाइल कट ऑफ है तो वो भी काफ़ी नीचे आ सकती है। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में बहुत बड़ी संख्या में जो अभ्यर्थी हैं वो लेखपाल भर्ती की परीक्षा में शामिल होंगे और उसके बाद एक शानदार करियर को स्टार्ट कर पाएंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के जरिए होंगी भर्तियां। तो अगर यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी को ही देखें तो आने वाले एक साल में लगभग अट्ठाईस हज़ार पदों को इन दोनों संस्थाओं के माध्यम से भरे जाने की सूचना मिल रही है। प्रदेश सरकार एक साल में अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचपन, साढ़े अट्ठाईस हज़ार से अधिक नौकरियां देने वाली हैं और ये दोनों नौकरियां यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से दी जाएंगी। इसके तहत पहले सौ दिन में यूपीपीएससी तीन हज़ार चार सौ बहत्तर भर्तियां करेगा, फिर अगले छः माह में दो हज़ार दो सौ बयालीस और फिर अगले छः माह में दो हज़ार सात सौ इकतालीस, तो तीन चरण में यहाँ पर पद भरे जाएंगे। और इसी तरह यूपी ट्रिपल एस सी पहले सौ दिन में बारह हज़ार, फिर छः माह तक तीन हज़ार, फिर अगले छः माह तक पाँच हज़ार, यानी कि कुल बीस हज़ार भर्तियाँ करने वाला है। तो काफ़ी बड़ी संख्या में भर्तियाँ होने जा रही हैं और बहुत सारे विभाग ऐसे हैं जहाँ पर पदों की संख्या रिक्त है और उनसे रिक्त पदों के बारे में इकतीस मई तक जानकारी मांगी गई है। और फिलहाल सरकार सामने आ रही है, सरकार एक अच्छी पहल कर रही है और अगर ये वैकेंसी जाती हैं और अगर सिर्फ और सिर्फ इस वजह से आप जॉब नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि आप थोड़ा सा नेगेटिव होके बैठे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि नौकरी नहीं आएगी, नौकरी नहीं मिलेगी, तो ये आपकी कमी होगी। यानी कि एक अवसर है जो कि आपका द्वार खटखटा रहा है, तो इस अवसर का स्वागत आपको ज़रूर करना चाहिए। आगे बढ़ते फ्रेंड्स, चलते हैं अगली खबर पे। तो देखो यहाँ पर खबर है चौदह हज़ार से अधिक के आवेदन में मिली है गलती। तो अगर आपने यूपी PCS 2022 प्रारंभिक परीक्षा के लिए आवेदन किया है तो ये वो समय है जब आपको तुरंत जो है यूपीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर एक लिस्ट जारी की गई है, उस लिस्ट को आपको तुरंत चेकआउट कर लेना है और इस लिस्ट में उन अभ्यर्थियों के नाम आपको मिलेंगे जिन अभ्यर्थियों के फॉर्म में हस्ताक्षर और फोटो अपलोड करने में त्रुटि पाई गई है। दोस्तों याद रखना कि यह एक अंतिम अवसर है, इसके बाद न तो आपका फॉर्म मान्य होगा और न ही आप कोई सुधार इसमें कर पाएंगे। और अगर ऐसे अभ्यर्थी जो कि इस साल ओवर एज हो रहे हैं, अगर उनके हाथ से ये अवसर गया तो फिर सब कुछ हाथ से निकल जाएगा।
तो आयोग के परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार मिश्र के अनुसार जिन अभ्यर्थियों के फोटो और हस्ताक्षर त्रुटिपूर्ण पाए गए हैं वो लोग 22 से लेकर 29 अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन में सही फोटो और हस्ताक्षर अपलोड कर दें, और ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो जैसा कि आप जानते हैं 16 मार्च से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया स्टार्ट हुई थी। 12 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन किए गए, फीस जमा हुई और 16 अप्रैल तक लास्ट डेट थी। तो कुल छः लाख पाँच हज़ार तेईस अभ्यर्थियों ने PCS 2022 के लिए आवेदन किए हैं। इनमें से चौदह हज़ार तीन सौ अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन में फ़ोटो और हस्ताक्षर त्रुटिपूर्ण हैं। ऐसों की लिस्ट आयोग की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है, तो एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। और अगले वर्ष से एक ही बार होगी सीबीएसई की बोर्ड परीक्षा। दो साल तक कोरोना का कहर रहा, जिसकी वजह से शिक्षा व्यवस्था में भी काफ़ी बदलाव किया गया। तो सीबीएसई में क्या हुआ कि सीबीएसई में दो बार परीक्षाएं ली जाती थी, टर्म वन और टर्म टू। और ये माना जाता था कि अगर आने वाले समय में कोरोना का बढ़ेगा संकट, तो जो टर्म वन की परीक्षा है उसमें जो प्राप्तांक होंगे अभ्यर्थियों के, उसी को डबल करके रिजल्ट जारी किया जाएगा। लेकिन अब चूँकि स्थिति कंट्रोल में आ चुकी है, भारत में बहुत तेज़ी से टीकाकरण हो रहा है और टीकाकरण का परिणाम भी आपको देखने को मिल रहा है कि 2022 में कोरोना का लगभग जो प्रकोप है वो शून्य के बराबर ही आप मान सकते हैं। तो इसी वजह से जो बोर्ड है सीबीएसई, उसने टर्म परीक्षाओं को समाप्त करने का बड़ा निर्णय लिया है। अगले साल से जो परीक्षाएं होंगी वो टर्म परीक्षाएं नहीं होंगी, बिल्कुल पुराने पैटर्न पर ये परीक्षाएँ होंगी। सीबीएसई ने 2022-23 की परीक्षा के लिए अपना जो विस्तृत पाठ्यक्रम है ये जारी कर दिया है और इसमें पुराने बिल्कुल जो कोरोना के पहले वाला पैटर्न था उसी पैटर्न को फॉलो किया जा रहा है। और यूपी बोर्ड की हाई स्कूल परीक्षा में अब एक पेपर ओएमआर शीट पर होगा, यानी कि वह विकल्पी प्रश्न होगा। तो अगले साल से ये बदलाव आपको देखने को मिलेगा और शीघ्र ये बदलाव आपको इंटरमीडिएट की परीक्षा में भी देखने को मिलेगा। और देखिए फ्रेंड्स, जो लोग उच्च शिक्षा के लिए, हायर एजुकेशन के लिए विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए एक बड़ी खबर है कि पाकिस्तान से अगर आप कोई भी डिग्री लेकर आते हैं तो भारत में न तो इस डिग्री के आधार पर आपको कोई नौकरी मिलने वाली है और ना ही इस डिग्री को भारत में मान्यता मिलती है। इसके लिए यूजीसी और एआईसीटीई ने भारतीय छात्रों को आगाह किया है और ये जो सूचना जारी की गई है इसलिए की गई है क्योंकि वर्तमान समय में पाकिस्तान उच्चायुक्त की ओर से भारतीय छात्रों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए अपने यहाँ लुभावने और आकर्षक ऑफर दिए जा रहे हैं कि आइए आप हमारे यहाँ से पढ़िए, लेकिन वहाँ से पढ़ने से कोई फ़ायदा आपको नहीं होने वाला है। इससे बेहतर तो आप ना ही पढ़ें, क्योंकि वहाँ की डिग्री यहाँ पर मान्य बिल्कुल भी नहीं है। कुछ खास परिस्थितियों में ये डिग्री मान्य होती है, जैसे कि जो लोग शरणार्थी हैं तो उनको जो है मान्यता मिल जाती है, लेकिन सामान्य तौर से ये डिग्रियाँ मान्य नहीं होती हैं। तो ऐसी स्थिति में पाकिस्तान से अगर कोई डिग्री स्टूडेंट लेता है तो उसकी सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा।
और पिछड़ा वर्ग जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए एक अच्छी खबर है कि वह वो निःशुल्क सिविल सेवा की तैयारी कर सकेंगे। पिछड़ा वर्ग के छात्रों को अब सिविल सेवा में निःशुल्क कोचिंग की व्यवस्था मिलेगी। कानून और मेडिकल की पढ़ाई के लिए भी एस सी एस टी वर्ग के छात्रों की तरह उनको सुविधाएं मिलेंगी। छात्रवृत्ति, प्रवेश शुल्क की प्रतिपूर्ति और गरीब बेटियों की शादी में सहयोग भी मिलेगा। इसके लिए सौ दिन की कार्य योजना भी तैयार की गई है। ये बातें पिछड़ा वर्ग पिछड़ा वर्ग कल्याण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार नरेंद्र कश्यप ने कही हैं। वो शुक्रवार को प्रयागराज मंडल के चारों जिले प्रयागराज, प्रतापगढ़, कौशाम्बी और फतेहपुर में चल रहे पिछड़ा वर्ग कल्याण के कार्य और दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण पर समीक्षा करने प्रयागराज पहुंचे थे। सर्किट हाउस में पत्रकारों से वार्ता करते हुए उन्होंने कहा कि प्रतापगढ़ में समेकित विद्यालय का निर्माण कार्य शिथिल है, जिस पर कार्यदायी संस्था और ठेकेदार को उन्होंने चेतावनी दी है। तो फिलहाल फ्रेंड्स ये एक अच्छी खबर है जो लोग जो स्टूडेंट आ रहे हैं पिछड़ा वर्ग आयोग से। और इसी क्रम में देखिए मुख्यमंत्री ने कहा है कि कोरोना से मुकाबले को सुरक्षा चक्र मजबूत किया जा रहा है। और डेफिनेटली अगर आपके आसपास भी अगर कुछ लोग अभी भी ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक अपना टीका नहीं लिया है तो उनको आप मोटिवेट करें, प्रोत्साहित करें, समझाएं कि दुनिया में इतने सारे लोग टीका ले चुके हैं और सभी लोग सुरक्षित हैं। वो लोग भी अपने आप को सुरक्षित करें, अपने मन से भ्रांतियों को निकालें और शीघ्र ही पाँच से बारह साल के बच्चों को भी जो टीका लगेगा तो निसंकोच जाके टीकाकरण का कार्य पूरा करें। तो दोस्तों आज के इस सेशन में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर आप ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। तो आप सभी का दिन मंगलमय हो। Thank you so much.